आजा संडास दिखा तो हाँ ब्लास्ट साइट के पास लगाई जा रही है दो घटे और 29 मेट का वक्त बसता है जिसके बाद ये धोस्त हो जाएगी इमारत इन सब के भीच आपको हम बता दे की चप्पे-चप्पे की निगरानी की जा रही है बकाइदा CCTV कैमरों की मदद बिली जा रही है नोईडा 30 की ओर से ट्विन टावर के चारों और CCTV कैमरों का जाल है भाई क्या कर रहे है तू? मजाग है क्या? आप क्या बहुत जादे पीते हो क्या? इससे वायाद प्रडक्ट मैंने जिन्दगी में ना देखा है ना मैं देखना चाता हूँ मेरे को भवान उठा ले इतना गंदा प्रड़त है यही नहीं, अभी और सुनिए मैं आपको बता दू हमारी तैयारिया पूरी है, इंतिजाम पूरे है चाहे वो स्वास रिलेटेड परिशानी हो, ट्राफिक रिलेटेड परिशानी हो इसके बाद क्या कुछ होने वाला है, लोग कैसे लोटेंगे, जो लोग निकल चुके हैं, वो है कहां, कर क्या रहे हैं, उनके लिए क्या इंतिजाम है सब कुछ आप तक पहुँचेगा, ABP News की स्क्रीन के जरीए, आप बने रहे हैं इस बड़े और एक्स्क्रूसिफ कवरिज पे मुझे क्रेडिट नहीं चाहिए सबसे पहले, कॉलम में, ड्रिल करके एक होल बनाया जाता है, ये ड्रिल मशीन, ड्रिल मशीन के जरीए, ये जो कॉलम है, इसमें होल बनाया जाता है तो आज की सुबह बहुत ही खास और एतिहासी, कई लिहास से अगर आप देखें, भरष्टा चार की वो इमारत जो कुत्व मिनार से भी उची है, उसे गिराने की पूरी तैयारी कर ली गई है ये गगन चुम्बी इमारत फस्त होने वाली है, जमीन दोस होने वाली है, वहास पास किस तरह की हल चल है, पूरी जानकारी तस्वीरों के जरीए एबी पी नियूज लगातार आप तक पहुचा रहा है क्या चल गए रहा है ये देश संकट में है काउंडाउन शुरू हो चुका है, उल्टी गिंती शुरू हो जाएगे और कल जैसे ही दो पहर का धाई बज़ेगा और ये जो मेरे पीछे आप इमारत देख रहा है ये ट्विन टावर्स हैं, ये ताश की पत्तों की तरह ठीर हो जाएगे ये मेरे पीछे बल्कूर आप देख रहा है, ये 35.1 मंजिल की इमारत है और तक्रीबन 97.3 मीटर इसके उचाई है, दोनों बेहद नजडीक है, बेहद निकट है 9.88 मीटर के इनके बीच में जो गैप है इन दोनों के बीच के दूरी बहुत जाता नहीं है मामूली सा गैप है 9,640 शेद किये गए जिनमें भरा गया है बारूत और ये बारूत चंद सेकेंड में पूरी की पूरी बिल्डिंग को द्वस्त कर देगा हमको नहीं पता हमको कुछ नहीं पता हमारे यहां ऐसा ही होता है